हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और मेरे इस chess चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ एक बहुत ही फेमस game that is played in 1972, 1972 में खेली गई थी, Bobby Fischer versus Boris Spassky in a world championship match. और ये है गेम नंबर सिक्स जो कि काफ़ी फेमस थी क्योंकि इस गेम के बाद खुद Boris Spassky जो कि फिशर के ओपोनेंट थे, ठीक है ना, उन्होंने खड़े होकर पब्लिक के साथ मिलके फिशर के लिए खुद तालियां बजाई थी, फिशर को खुद प्रेज किया था। सो रियली गुड गेम। और ये गेम इसलिए दोस्तों फेमस है क्योंकि इस गेम में फर्स्ट ऑफ ऑल फिशर ने ई फोर भी नहीं खेला। फिशर ने गेम की शुरुआत की पॉइंट टू सी फोर और इस गेम जीतने के बाद उस वर्ल्ड चैम्पियन में फर्स्ट टाइम, उस वर्ल्ड चैम्पियनशिप में फर्स्ट टाइम फिशर जो है वो लीड कर रहे थे। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं गेम। इससे पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो please subscribe my channel, like the video और वीडियो पे अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। ठीक है, Bobby Fischer with the white pieces और उन्होंने गेम की शुरुआत की pawn to C four, pawn to E six by Spassky, knight F three, pawn to D five और अब पॉन टू डी फोर और गेम जो है वो क्वींस गैम्बिट में कन्वर्ट हो गई। <clears throat> Sorry, knight to F six, knight to C three, bishop to E seven and bishop G five. Of course यहाँ पे फिशर जो है वो पॉन टू ई थ्री खेलना चाहते हैं, सो उनको क्या करना है, बिशप जो है आउटसाइड पॉन चेन निकालना है, सो इसीलिए बिशप जी फाइव और ब्लैक ने किया castle, pawn to E three, pawn to H six, bishop to H four, pin maintain किया Bobby Fischer ने। और नॉर्मली वाइट जो है इस वेरिएशन में अपना डार्क स्क्वायर बिशप ब्लैक के डार्क स्क्वायर बिशप के सामने एक्सचेंज करता है। Pawn to B six, Tartakower system. इसमें नॉर्मली ब्लैक जो है हैंगिंग पॉन के साथ खेलता है, ठीक है ना, पॉन टू सी फाइव खेल के बाद सी फाइव और डी फाइव दोनों पे हैंगिंग पॉन रखते खेल खेलता है। यहाँ पे फिशर ने खेला knight sorry C capture on D five, knight capture on D five, bishop capture on E seven, queen capture on E seven और अब नाइट कैप्चर ऑन डी फाइव। दोस्तों इस नाइट कैप्चर का पॉइंट यही है कि अब पॉन कैप्चर होने के बाद जो ब्लैक का लाइट स्क्वायर बिशप है, ठीक है ना, वो बी सेवन पे इतना इफेक्टिव नहीं है। रुक टू सी वन और ये क्या कर रहे हैं नॉर्मली, अब तो आपको पता ही है कि हैंगिंग पॉन से खेला जाने वाला है गेम, ठीक है। तो यहाँ पे ब्लैक का प्लान है पॉन टू सी फाइव और वाइट ने वहीं प्रिवेंट किया है। अभी आप बोल रहे हो यार रुक सी वन खेल के वो सी फाइव कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है सी फाइव अभी नहीं खेला जा सकता because pawn capture, pawn on C five और pawn capture on C five, then queen capture on D five और यहाँ पे वाइट जो है उसको एक पॉन मिल जाएगा। सो इसीलिए रुक सी वन के बाद गेम में खेला गया bishop to E six, queen to A four और अब पॉन टू सी फाइव। और यहाँ पे फिशर ने खेला queen to A three, C five pawn को पॉन पिन किया, ठीक है। और यहाँ पे थ्रेट ये है pawn capture pawn, pawn capture pawn और क्वीन या rook capture on C five. So rook to C eight almost force, bishop to B five. Again आप देख रहे हो दोस्तों C five to C five आगे नहीं बढ़ सकता, या फिर C five capture D four भी नहीं हो सकता क्योंकि वो पॉन पिन है। पॉन टू ए सिक्स और यहाँ पे फिशर ने पहले कैप्चर किया pawn capture on C five, pawn capture on C five और अब कैसल। पॉइंट ये दोस्तों कि ये रुक जो है ऑन ए एट, ठीक है ना, वो हैंगिंग है, इसलिए pawn on A six it's pin, rook to A seven और अब ब्लैक की थ्रेट है pawn capture on B B five. So Fischer ने अपना बिशप ई टू पे ले गए। और यहाँ पे देखो दोस्तों तो फिशर बहुत ही नॉर्मल नॉर्मल खेल रहे हैं। नॉर्मली अगर फिशर की आप गेम देखो तो काफ़ी अटैकिंग होती है, एग्रेसिव होती है, लेकिन इस गेम में फिशर काफ़ी पोजिशनली खेल रहे हैं, ठीक है ना। <clears throat> नाइट टू डी सेवन और यहाँ पे अब आप वीडियो पॉज करो और नॉर्मली सोचो कि आप अपने पीसेस की पोजीशन कैसे इम्प्रूव कर सकते हो, ठीक है ना। यहाँ पे फिशर ने खेला knight to D four, C five pawn है वो पिन है, ठीक है, इसलिए। और यहाँ पे <clears throat> फिर हाँ स्पास्की ने खेला क्वीन टू एफ एट और अब ये पिन नहीं है, तो दैट मीन्स कि अब नाइट आपकी डेंजरस में है। So knight capture on E six, pawn capture on E six. और दोस्तों यहाँ पे वीडियो पॉज करो, ठीक है ना। और यहाँ पे जो फिशर ने मूव की उसमें उसको कोई मटेरियल नहीं मिल रहा है, but a really beautiful move. आप यहाँ पे वीडियो पॉज करके देखो क्या खेल सकते हो। रेडी? फिशर ने खेला पॉन टू ई फोर और यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि अगर आप पॉन कैप्चर पॉन मारते हो तो फिर आप देख लो pawn on E six is weak, pawn on E four is weak, pawn on C five is weak और pawn on A six is weak. So आपके कितने पॉन आइसलैंड बन गए, one two three four and five. Chess में दोस्तों पॉन स्ट्रक्चर पर्टिकुलर जब आप स्टडी कर रहे हो तो अब जितने पॉन आइसलैंड, ठीक है ना, उतना ही अपना अपना आपका पॉन स्ट्रक्चर वीक कहा जाता है। सो ये पोजीशन जो है काफ़ी वीक है ब्लैक के लिए, इसलिए यहाँ पे ब्लैक ने खेला pawn to D four E four के बाद। तो इसकी वजह से क्या हुआ, जो फिशर को बिशप के लिए काफ़ी अच्छा स्क्वायर मिल गया यहाँ पे। लेकिन उससे पहले यहाँ पे जो ब्लैक है वो खेलना चाहता है शायद queen E seven and then pawn to E five, ठीक है ना, और अपना किंग इस पिन में से हटा के। सो आप यहाँ पे सोचो कि आपको क्या खेलना चाहिए।
यहाँ पे फिशर ने खेला pawn to F four, really good move क्योंकि आप ई फाइव पहले स्टॉप कर रहे हो। क्वीन टू ई सेवन और अब पॉन टू ई फाइव। और दोस्तों पॉन जो है वो डार्क स्क्वायर में है, that means that support the light square bishop. Rook to B eight, bishop to up C four. और यहाँ पे आप खुद सोचो क्या ब्लैक नाइट बी सिक्स खेल सकता है। वीडियो को पॉज करो और देखो, अगर नाइट बी सिक्स खेला जाए तो यहाँ पे आप कैसे विन हो सकते हो। रेडी? यहाँ पे दो तरीके विन होने के लिए, एक तो है queen to B three, simple सा है कि आप यहाँ पे नाइट पे भी थोड़ा बहुत अटैक है और ये पॉन पे, क्योंकि मेरा पॉइंट ये है नाइट पे अटैक का, क्योंकि रुक ई एट खेल के आप ई सिक्स पॉन को सेव नहीं कर सकते, अदरवाइज आपकी नाइट चली जाती है, इसीलिए। और दूसरा ये रुक जो है वो पिन है, मतलब नाइट मूव हुई, नाइट कैप्चर बिशप, तो फिर क्वीन कैप्चर रुक चेक और उसके बाद रुक कैप्चर नाइट। और दूसरा एक तरीका है वो है नाइट बी सिक्स के बाद queen capture on C five, typical Fischer's idea. और क्वीन कैप्चर सी फाइव के बाद बिशप कैप्चर ई सिक्स और किंग जैसे मूव होता है रुक कैप्चर ऑन सी फाइव। और आप देख रहे हो दोस्तों वाइट इज़ ऑलरेडी दो पॉन आगे चला जाएगा और ये इजी विन है, काफ़ी इजी है। सो बिशप सी फोर के बाद नाइट बी सिक्स नहीं खेला जा सकता, इसलिए गेम में खेला गया किंग एच एट। और अब शायद उनका ये प्लान है नाइट बी सिक्स खेलने का। <clears throat> अब फिशर ने जो मूव की वो उनकी टिपिकल नेचर दिखाती है, queen to H three, queen को ब्लैक के किंग के अगेंस्ट स्विंग किया, मतलब अब किंग साइड अटैक लॉन्च होने वाला है। Knight to F eight, pawn E six save किया, pawn to B three, Fischer ने अपना बी टू पॉन सेव किया, पॉन टू एफ फाइव। और यहाँ पे शायद आप पॉन टू ए फोर खेलो, ठीक है ना, अच्छा है, पॉन आगे ही नहीं आएगा। लेकिन फिशर जो है, ठीक है ना, वो उनकी निगाह अब एक ही तरफ जमी हुई थी, वो है ब्लैक का किंग। और उन्होंने खेला pawn to F five, E capture F five, rook capture F five. और दोस्तों अब रुक फाइल ओपन हुई है, ठीक है ना, और यहाँ पे वाइट है जो कि उस फाइल का इस्तेमाल कर सकता है। नाइट टू एच सेवन, शायद नाइट जी फाइव वो थ्रेट है, लेकिन आइए देखते क्या होता है नाइट जी फाइव। जैसे कि फिशर ने खेला rook C to F one, again जो एफ फाइल पे है वो अपनी पोजीशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं फिशर। और यहाँ पे अगर नाइट टू जी फाइव आता है तो फिर क्वीन एच फाइव, काफ़ी सिंपल है बट काफ़ी इफेक्टिव है, ठीक है ना। शायद और भी मूव हो सकती है जैसे क्वीन जी थ्री। और यहाँ पे पॉइंट ये है दोस्तों कि फर्स्ट ऑफ ऑल अगर क्वीन ई एट या कुछ ऐसा कुछ आता है then might be rook F eight, ठीक है ना, आपको क्वीन मिल जाए, या फिर यहाँ पे आप और क्या कर सकते हो, या आप रुक कैप्चर जी फाइव भी खेल सकते हो क्वीन ई एट में, तो इस पोजीशन आए तो रुक कैप्चर ऑन जी फाइव और आपको एक एक्स्ट्रा पीस मिल जाएगा।
ठीक है कि नहीं? सो, ये जो पोजीशन है और उसमें भी अब कुछ ना करो तो थ्रेट तो है ही, एच फोर तो आने वाला ही है। सो, यहाँ पे knight g five is not possible. So rook c two f one के बाद गेम में खेला गया queen d eight, queen to g three, rook to e seven, first of all pawn to h four, ठीक है ना, कोई काउंटर प्ले ही नहीं देना है। Rook b to b seven, अब pawn to e six, rook b to c seven. अब देख रहे हो दोस्तों कि ब्लैक है उसके पास कोई प्ले ही नहीं है, है कि नहीं? अब क्वीन टू ई फाइव, और आहिस्ता आहिस्ता देखो जो वाइट है यानी Bobby Fischer है, ठीक है ना, वो ब्लैक के किंग की ओर अपने सारे पीसेस को जमाते हुए क्वीन टू ई एट, और यहाँ पे ए है move number thirty two, that mean शायद थोड़ा बहुत टाइम कंट्रोल या जो टाइम है वो कम होगा, इसलिए थोड़ी मूव हमें रिपीटेशन अभी थोड़ा बहुत मिलेगा। Pawn to a four by Bobby Fischer, queen to d eight, rook one to f two, यहाँ पे आप देख रहे हो queen e eight, rook to f three, और ये दिखा रहा है कि दोनों प्लेयर है वो टाइम प्रेशर में थे, तो इसीलिए वो क्या कर रहे हैं कि कोई अच्छी मूव जिससे पोजीशन का काफ़ी कुछ पोजीशन में कोई चेंज नहीं होता, ठीक है ना, माइनस वाइनस नहीं होती, लेकिन काफ़ी फास्ट खेल रहे हैं ताकि वो जल्दी से फोर्टी मूव की तरफ पहुंच जाए और बाद में जो है आराम से खेल पाए। और यहाँ पे फाइनली जो Bobby Fischer है उन्होंने एक मूव खेली बिशप टू डी थ्री। और क्या आप बता सकते हो what is the idea behind bishop d three? Video को पॉज करो और देखो दोस्तों, यहाँ पे फिशर का आइडिया है क्वीन टू ई फोर और उसके बाद रुक टू एफ एट चेक। जैसे कि मैं अभी दिखाता हूँ, ब्लैक ने खेला क्वीन टू ई एट और यहाँ पे क्वीन टू ई फोर, और जैसे कि मैं यहाँ पे जैसे रैंडम मूव करूँ, for example rook to a seven, ठीक है ना, ये रैंडम मूव कर रहा हूँ, तो फिर वाइट खेलेगा rook to f eight check, knight capture f eight, again rook to f eight check, queen capture f eight और क्वीन टू एच सेवन। तो ये थ्रेट है चेकमेट की। और इस पोजीशन में जैसे कि <clears throat> गेम में खेला गया नाइट एफ सिक्स, लेकिन ये देखते क्या होता है अगर क्वीन टू जी एट खेला जाए, लेकिन वहाँ पे भी हम सेम खेल सकते हैं, rook to f eight, knight capture f eight, rook capture f eight, और अब queen capture f eight possible नहीं है क्योंकि क्वीन एच सेवन मेट है, ठीक है। So pawn to g six is force, क्योंकि यहाँ से रुक टू एच सेवन प्रोटेक्ट किया जा सकता है। और अब rook capture g eight, king capture g eight, queen capture g six, और अब देख रहे हो दोस्तों वाइट की position is dominating, completely winning, no doubt about it, है कि नहीं?
तो इसीलिए क्वीन ई फोर के बाद गेम में खेला गया नाइट टू एफ सिक्स और ये the critical position of the game. यहाँ पर वीडियो पॉज करो और सोचो कि वाइट कैसे विन हो सकता है बाय फोर्स। रेडी? और यहाँ पर फिशर ने खेला rook capture F six, a beautiful action sacrifice, G capture F six, rook capture F six, king to G eight. और यहाँ पे ऑलरेडी जो वाइट है उसकी पोजीशन विनिंग है, ठीक है ना। फिशर ने खेला bishop to C four, king to H eight और क्वीन टू एफ फोर और ब्लैक ने रिज़ाइन कर दिया। क्यों रिज़ाइन किया? क्योंकि यहाँ से ब्लैक जो है अपनी मेट सेव नहीं कर सकता। आइए एक जैसे सिंपल सी लाइन देख लेते हैं, जैसे कि अगर क्वीन जी एट खेला जाए तो फिर क्वीन ई फाइव, ठीक है ना, थ्रेटनिंग रुक एफ एट। अगर क्वीन जी सेवन आता है जैसे कि, तो फिर rook F eight check, king H seven, bishop check, queen G six force और क्वीन टू एच एट या फिर sorry queen to H eight या rook to H eight is just mate. So इसीलिए दोस्तों इस पोजीशन में forty one move queen F four के बाद Boris Spassky ने रिज़ाइन कर दिया। तो दोस्तों कैसी लगी आपको गेम? खुद स्पास्की ने, ठीक है ना, गेम खत्म होने के बाद पब्लिक के साथ खड़े होकर फिशर के लिए ताली बजाई थी इस गेम में, ठीक है, और इसीलिए ये गेम काफ़ी फेमस है। तो आई होप कि आपको मेरा वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय।